ने सुल्ताना रे प्यार का मौसम आया। हेलो my lovelies, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my channel. और आज के वीडियो में मैं क्रिएट करने वाली हूँ ये soft glam look for Valentine Day. जी हाँ, बस और कुछ दिनों का इंतज़ार और उसके बाद आ रहा है Valentine's Day, जिसका हम सबको ही अमूमन बेसब्री से इंतज़ार रहता है। सो क्रिएट करने वाली हूँ ये एक सॉफ्ट लुक, यूजुअल रेड से थोड़ा हटके। सो बने रहिएगा वीडियो में मेरे साथ and let's get started. So सबसे पहले शुरू करूँगी टोनर से और उसके लिए यूज़ कर रही हूँ amba haldi toner Alps Goodness का, और पैट पैट करके लगा लूँगी। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये Good Vibes का सैफरन डे क्रीम। काफ़ी थिक मॉइस्चराइज़र है। विंटर में आजकल आप लोग मेरे को हर वीडियो में ही देख रहे होगे इसको यूज़ करते हुए, for that extra nourishment and extra hydration. आंखों के नीचे भी अच्छे से मसाज कर लूँगी क्योंकि यही वो एरिया है जहाँ फाइन लाइन पे फाउंडेशन वगैरह सेटल हो जाता है। सो, अब मैं ले रही हूँ Good Vibes का ये grape seed serum, illuminating serum है ये। इसका डिटेल रिव्यू मेरे चैनल पर है, अगर आप देखना चाहो तो मैं लिंक कर दूँगी। और वैलेंटाइन डे है यार, ग्लो करना तो बनता है, है ना? आज के दिन तो ख़ास ग्लो बनता है। सो, उसके लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ मेरा फेवरेट Swiss beauty का real makeup base highlighting primer. और देखो क्या ग्लो आ रहा है, है ना? बहुत मज़ा आ रहा है इसको लगाने में आजकल मुझे। बस पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ना है ताकि सीप इन हो जाए। और फाउंडेशन के लिए मैं ये ले रही हूँ Sugar का drop the base serum foundation. Shade number मेरा मुझे याद नहीं इस वक्त, शायद 27 है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और with the help of a wet beauty blender, damp beauty blender, मैं इसको ब्लेंड आउट कर रही हूँ। थोड़ा सा मैंने फास्ट फॉरवर्ड पर लगाया है guys, blending and all that stuff, ताकि वीडियो का लेंथ जो है वो बहुत ज़्यादा लंबा ना हो जाए। नेक एरिया को मत भूलिएगा जब कभी भी आप लोग फाउंडेशन लगाओ, बीबी क्रीम लगाओ, हेयर लाइंस को भी नहीं। तो बहुत अच्छे से इसको मैं ब्लेंड करूँगी और पाउडर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करूँगी क्योंकि फिर मैंने जितनी मेहनत ग्लो लाने में की है ना, उस सब की ऐसी तैसी हो जानी है। तो यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का एज रिवाइन कंसीलर। मेरा शेड इसमें मीडियम है और इसको मैं आईलिड्स के ऊपर भी लगा रही हूँ ताकि ये मेरा आई प्राइमर का भी काम कर जाए और जहाँ जहाँ मैं हाईलाइट करती हूँ मैं वहाँ वहाँ भी इसको आ, मैंने लगाया है और ब्यूटी ब्लेंडर से वापस उसको मैं ब्लेंड करूँगी।
कुछ इस तरह से। ड्रैग नहीं करना कभी भी प्रोडक्ट, ये ट्यूटोरियल समझ लो आप या जो भी समझ लो, बट ये है कि आप कभी भी ना प्रोडक्ट्स को ड्रैग मत करना। अब again taking another favourite product of mine, this is Swiss Beauty का टू इन वन आईब्रो पाउडर और जेल आईलाइनर। तो अपने आईब्रोज फिल करूँगी। I don't want to go overboard, अपने डेट को डराना नहीं है, है ना। तो बस एकदम ताकि नेचुरल सा आईब्रो लगे आपका, बिल्कुल मैं उसी तरह लाइट फिल कर रही हूँ। और वापस से सेम कंसीलर लेकर के आईब्रोज़ को क्लीन कर रही हूँ। इस स्टेप से आईब्रोज़ जो है वो और एनहैंस्ड लगते हैं, ठीक है ना, और उभरे हुए लगते हैं। और क्योंकि ब्यूटी ब्लेंडर से मुझे ऐसा लगा कि मेरा कंसीलर जो है ना वो काफ़ी उस पर एब्जॉर्ब हो गया था, तो इसलिए मैं बस एक हल्का सा लेयर आंखों के ऊपर लगा रही हूँ और इस बारी अपने फिंगर्स से ही इसको मैं ब्लेंड कर रही हूँ। और जैसा कि मैंने बोला, पाउडर का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं कर रही हूँ, सिर्फ अपना बनाना पाउडर लिया है प्रेस्ड वाला, और सिर्फ जहाँ मैंने कंसीलर लगाया था वहीं लगा रही हूँ। आज के I look के लिए मैं ले रही हूँ Huda Beauty का ये nude palette and taking this beautiful colour, इसका नाम है सीक्रेट, और इस कलर को मैं अपने क्रीज एरिया पे लगा रही हूँ। बहुत सॉफ्ट peach कलर का आ, कलर है ये, कलर का कलर <laughs> सॉफ्ट कलर है ये, और बस इसी से अपने क्रीज को बिल्ड कर रही हूँ। अब इसी ब्रश को ज़रा साफ़ कर लूँगी क्योंकि सेम ब्रश को मैंने यूज़ करना है। और ये कलर लिया है मैंने प्ले, ये थोड़ा सा स्किन कलर जैसा ही है, थोड़ा सा डार्क स्किन कलर, और इसको लेकर के मैं ट्रांजिशन बिल्ड कर रही हूँ, ठीक है। जहाँ मैंने क्रीज कलर लगाया था उसी के ऊपर से मैं उसको बिल्ड कर रही हूँ। अब ये मैंने कलर लिया है टेडी, ठीक है, और इस कलर को लेके, ये थोड़ा सा डार्क कलर है, इसको लेकर के अपने क्रीज को ही मैं बिल्ड कर रही हूँ। थोड़ा सा मैंने फॉरवर्ड पे लगाया है ताकि लेंथ बड़ा ना हो जाए वीडियो का। और वापस से सेम ब्रश लिया है मैंने जिससे मैंने सीक्रेट वाला फर्स्ट कलर लगाया था, ट्रांजिशन वाला। प्रोडक्ट नहीं लिया है, सिर्फ उसी को ही ब्रश को लगा रही हूँ ताकि बफ आउट हो जाए edges. And now taking this concealer, मैं अपना I am cutting my crease. ये वाला प्रोसेस जो था वो अपने क्रीज लाइन को समझने के लिए था क्योंकि मेरी हुडेड आइज़ है and I always struggle to find out my crease. तो मैं इससे अपने क्रीज को कट करूँगी कुछ ऐसे। Now taking this beautiful color, इसका नाम है Infatuated. This is you know light pinkish and copperish colour का शेड है ये। I don't know मैं आप लोगों को समझा पा रही हूँ कि नहीं। It's a shimmer shade और एक फ्लैट शेडर ब्रश की मदद से मैं इस कलर को अपने लिड के ऊपर लगा रही हूँ कुछ इस तरह से। सिर्फ पैक कर रही हूँ कलर को। अब एक एंगुलर ब्रश की मदद से मैं ये वाला कलर ले रही हूँ टीज़, ठीक है, ये वो टेडी से भी डार्क कलर है और उससे मैं पहले तो शिमर शेड और आउटर कॉर्नर के बीच में लगा रही हूँ टू मर्ज द कलर्स, और उसके बाद आउटर वी को थोड़ा सा मैं और इंटेंसिफाई कर रही हूँ सेम कलर से, कुछ ऐसे। अब मैं सेम प्ले कलर लूँगी जो वो स्किन कलर था, और उससे बस अपने एजेस जो हैं वो मैं बफ आउट कर रही हूँ। अच्छा हाँ, आज के लुक के लिए मैं कॉन्टोर का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं कर रही हूँ बिकॉज़ मुझे हार्श कुछ भी नहीं चाहिए, सॉफ्ट ग्लैम लुक है। तो मैं ये एस एफ आर का ब्लश लिया है मैंने पीच कलर में, और इसी को ही मैं ऐसे लगाऊंगी जिससे ये मेरे ब्लश का भी काम करेगा। और क्योंकि ये शेड इतना प्यारा है ना गाइस, तो ये बिल्कुल हल्का सा आपको कॉन्टोर का भी काम मैनेज कर देगा, बट नोज़ कॉन्टोर के बिना चलता नहीं मेरा, तो इसलिए मैंने सिवाना का ये पैलेट लिया है और बस फिंगर की मदद से मैं सिर्फ अपने नोज़ को हल्का हल्का कॉन्टोर कर रही हूँ। और अब काजल के लिए मैंने लिया है ये स्टे क्वर्की का बैरस काजल, और बाकी इसी से ही मैं वाटर लाइन, टाइट लाइन और जो भी है वो सब लाइंस मैं फिल कर रही हूँ कुछ ऐसे। और थोड़ा सा गहरा काजल लगाऊंगी, आपको पता है मुझे पसंद है बहुत ज़्यादा गहरा काजल लगाना। और आईलाइनर के लिए सेम Swiss beauty का मैं ये जेल आईलाइनर ले रही हूँ और इसी से मैं आईलाइनर लगा रही हूँ। विंग नहीं निकालूंगी बहुत, मगर बिल्कुल छोटा सा टाइनी सा विंग देखो मैंने यहाँ निकाला है। And taking back the palette, और मैं इसमें से ये कलर लिया है मैंने टीज़, और इसको लेकर के अपने लोअर लैश लाइन को स्मज आउट कर रही हूँ। और फिर मैंने यहाँ से कलर पिक किया है uh, दूसरा वाला सीक्रेट है ना, हाँ शायद, हाँ सीक्रेट। और बस उससे मैं जो है इनर कॉर्नर्स को भी कर रही हूँ। अब मैं यहाँ लगा रही हूँ ग्लिटर, और इस ग्लिटर का नाम है क्रेव। बहुत ही प्यारा नो गोल्डन और पिंक और वो मिक्स ग्लिटर है। हाइलाइटर के लिए मैं ले रही हूँ Swiss beauty का ये drop and glow liquid highlighter. Soft glam look है ना, तो पाउडरी प्रोडक्ट मैं आज के लुक में एकदम अवॉइड कर रही हूँ, मिनिमम से मिनिमल मैं इसको रख रही हूँ। सो मैंने ये लिक्विड हाइलाइटर लिया है and it's glow time. Beauty blender की मदद से मैं इसको ब्लेंड करूँगी। ये बहुत अच्छे से फिंगर की मदद से भी ब्लेंड हो जाता है। और अपने usual points, cupid bow, bridge of my nose, chin, फोरहेड मैं लगा लूँगी कुछ ऐसे और इसको मैं ब्लेंड कर लूँगी। लिपस्टिक के लिए मैं आज यूज़ कर रही हूँ Nybae का ये सॉफ्ट मैट बुलेट लिपस्टिक। इसका शेड है peppy pierson, बहुत ब्यूटीफुल सा शेड है और मेरे आउटफिट के साथ परफेक्ट जा रहा था और बस इसको मैं लगाऊंगी। ये मेरे सॉफ्ट न्यूड लुक को ना कंप्लीट करता है, कॉम्प्लीमेंट करता है ये वाला लिप कलर। और मैं अपना फेवरेट प्रोडक्ट कैसे भूल सकती हूँ, ये मार्स का fabulash mascara है। मुझे ये Mars Cosmetics की तरफ से PR में रिसीव हुआ था। एब्सोल्युटली वंडरफुल प्रोडक्ट, कई बार आप लोगों को रेकमेंड कर चुकी हूँ। सेटिंग स्प्रे से फेस को सेट कर लूँगी जो एक ड्यूई फिनिश देगा। और ये रहा मेरा फिनिश्ड लुक। कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा गाइस। और अगर आपको लगे कि आप ये रिक्रिएट करना चाहो तो ज़रूर करना, मुझे बहुत खुशी होगी। और मगर मुझे insta पर टैग भी ज़रूर करना, नहीं तो मुझे पता ही नहीं चलेगा, है ना। सो वैलेंटाइन डे आ रहा है, इस तरह से आप तैयार हो, मुझे insta पर टैग करना। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। सो बिगिनर फ्रेंडली मेकअप है, बहुत ज़्यादा इसमें तामझाम है नहीं, तो आप इजीली इसको क्रिएट कर सकते हो। अगेन रिक्वेस्टिंग, वीडियो पसंद आए तो like, share, comment and subscribe. Insta का लिंक आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं दे दूंगी। सो, मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए क्या, <laughs> तब तक के लिए keep loving, keep supporting and keep watching my videos. Bye bye.